जैय स्रीराम नाम जब करते समय अगर आप यहां तक पहुँच जाओगे तो उसके बाद में आपको कोई दुख नहीं भक्तो बात बहुत छोटी सी है लेकिन सर्वोत्तम है नाम जब लोग करते हैं लेकिन नाम जब के सर्वोत्तम तरीके को जानते नहीं जो सर्वोत्तम तरीके को जानते हैं वास्तम में उन्हें कोई दुख होता ही नहीं है और वहां पहुँच जाते हैं वो जहां कोई दुख होता ही नहीं नाम जब करते समय अगर आपका मन एक आग्रचित हो जाता है उसके अंदर कोई विचार नहीं रहता है तो आप वहां पहुंच जाते हैं, जहां कोई दुख है ही नहीं, वहां पर सुख भी नहीं है, दुख भी नहीं है, वहां पर वह है जो आपकी कल्पना से परे है, क्योंकि जब आपने उस आनंद को देखा ही नहीं है, महसूस ही नहीं किया है, तो आप कैसे समझ सकते हैं, ले बानी नहीं कर सकती है तो इसलिए आप नाम जब करते समय यह ध्यान करें कि आपका मन कितने बिचार ले रहा है किस तरह के बिचार ले रहा है और बिचार अच्छे हों या बुरे हों उससे कोई मतलब नहीं बिचार तो अच्छे भी बिचार है और बुरे भी है बुरे बिच आपको पतन की तरफ ले जाते हैं और अच्छे बिचार आपको उत्थान की तरफ ले जाते हैं। तो इसलिए दोनों बिचारों को छोड़ देना ही नामजब कहलाता है। और वह है वो इस्थिति आ है जहाँ दुख और सुख का लबलेस मातर भी नहीं हैं। वहां केवल आनंद ही आनंद है और आनंद की परवासा और कुछ नहीं है सरफ इतनी बता जा सकती है कि आनंद ही आनंद है उसको अनभव किया जाता है वहां पर कोई दुख नहीं रहता है वहां पर कोई क्लेस नहीं रहता है वहां पर कोई असांती नहीं होती है वहां पर हुआ यह नहीं आज आनंद हुआ और कल छिन गया इस संसार में भौतिक बस्तों हैं आज आनंद देती हैं और कल वह बस्तों छुट जाती है उन्हीं से हमें सुख की जगए दुख मिलने लग जाता है लेकिन नाम जब से वह आनंद प्राप्त होता है जिसका वर्णन बानी नहीं कर पाती है तो आसा करते हैं कि आप समझेंगे इस तरह से नाम जब करेंगे और अपने दुख को सदा के लिए बिदा कर देंगे अब हम अपनी बार्णी को विसराम देते हैं जै स्री राम